सत्ता का दूसरा कार्यकाल और सवाल अब भी विपक्ष से। सवाल तो उससे होगा जिसके हाथ में ताकत हो, जिसके हाथ में पुलिस हो, संस्थाएं हो और मीडिया जिसके सामने नतमस्तक हो। सवाल तो उससे होगा ना। तो पश्चिम Bengal में भारतीय जनता पार्टी ने अपना दमखम पूरा उतार दिया है। गृह मंत्री Amit Shah पूरे लाव लश्कर के साथ उतर गए हैं। मगर जब मैंने भारतीय जनता पार्टी को कल मैदान में देखा और तमाम GodiMedia न्यूज चैनल्स में जिस तरह से उसको दिखाया जा रहा था, मुझे तो ऐसा लगता है कि अब चुनाव भी कराने की जरूरत नहीं है, भारतीय जनता पार्टी को विजेता घोषित कर दिया जाए। मगर आप जानते हैं उससे भी बड़ी बात क्या? उससे भी बड़ी बात यह कि मुझे शहनाज गिल की ये बात याद आ गई।
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
जी हां, साडा कुत्ता कुत्ता, तुआडा कुत्ता। जी हां, मैं क्यों कह रहा हूं मैं आपको बताता हूं, क्योंकि आपको याद होगा कि सरकार ने शीतकालीन सत्र यानी कि संसद के विंटर सेशन को रद्द कर दिया है। क्यों? क्योंकि सरकार का कहना है कि कोरोना का कहर है, अगर हमने शीतकालीन सत्र कर दिया तो कोरोना फैल जाएगा। अब मैं आपको एक छोटा सा नजारा दिखाना चाहता हूं Amit Shah जी के रोड शो का। ये देखिए, पूरे लाव लश्कर के साथ Amit Shah यहां उतरे हुए हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, इतनी जबरदस्त भीड़ और ये जनसभा देखिए, यहां पर जो भीड़ लाई गई है, उसके बाद आप मुझे बताइए पश्चिम Bengal में कोरोना क्या कहेगा? हेलो, बाय बाय, टाटा कह के उड़ जाएगा? नहीं होगा ना। तो शहनाज सही कह रही थी। क्या कह रही थी फिर सुनिए।
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
मैं आपको यह क्यों कह रहा हूं दोस्तों कि जब विपक्ष सवाल पूछने के लिए आता है तब आप संसद का शीतकालीन सत्र ही रद्द कर देते हैं, यह कहते हुए कि साहब कोरोना है। मगर पश्चिम Bengal में इस तरह से आपने पूरा रोड शो किया, यहां पर आपने कहीं पर भी देखा कोरोना को लेकर कोई खास ख्याल नहीं रखे गए थे। यहां तक कि मैंने Amit Shah को भी हर जगह जाते हुए देखा और गृह मंत्री, माननीय गृह मंत्री जो हैं, उनके फेस पर कहीं मास्क नहीं था। तो बताइए ना, दूसरों के लिए कोरोना और आप जो मर्जी करें। हम्म, अब एक दूसरी चीज पर गौर कीजिए। हम्म, आपकी स्क्रीन पर यह हैं सुवेंदु मुखर्जी, एक एमएलए हैं TMC के, जो अब शामिल हो गए हैं BJP में। अब ये तस्वीर देखिए, अमित जी के पैर पड़ रहे हैं। मैं जानता हूं कि अमित जी की उम्र छप्पन साल की है और सुवेंदु मुखर्जी की उम्र पचास साल की है और बड़े भाई के तो पैर पड़ने ही चाहिए। मगर सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि ये पैर इज्जत के चलते पड़े जा रहे हैं या अपनी जान बख्शने के लिए पड़े जा रहे हैं। तो मैं आपको दिखाता हूं ये तस्वीर। आज से चार साल पहले भारतीय जनता पार्टी ने इन दो नेताओं पर करारा हमला बोला था Narada Sting खबर के जरिए। जी हां, कथित तौर पर एलेजेडली सुवेंदु मुखर्जी और मुकुल राय दोनों एक स्टिंग में पकड़े गए थे कथित तौर पर रिश्वत लेते हुए। चार साल पहले BJP ने धज्जियां उड़ा दी थी इस तरह से इस खबर को जाहिर करके।
अब ये दोनों नेता BJP में शामिल हो गए हैं। तो अब बताइए ना, भ्रष्टाचार को लेकर आप Mamta Banerjee पर तो हमला कर रहे हैं, मगर यहां पर ये दोनों ही भारतीय जनता पार्टी में डुबकी लगाने के बाद साफ हो गए। तो क्या कहा था शहनाज ने?
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
जी बिल्कुल सही कहा कि तुआडा कुत्ता टॉमी और दूसरों का कुत्ता कुत्ता। तो मुद्दा क्या है दोस्तों, मैं बताता हूं। मुद्दा सिर्फ यह नहीं है कि सुवेंदु मुखर्जी जिन पर आपने भ्रष्टाचारी होने का आरोप लगाया, अब वो आपकी पार्टी में शामिल हो गए। मुद्दा यह है कि बिल्कुल सावरकर नुमा अंदाज में इन्होंने जो ये बात कही थी सुवेंदु मुखर्जी के बाद, उसे डिलीट कर दिया। यूट्यूब पर उन्होंने अपने इस वीडियो को हटा ही दिया, मगर ये भूल गए कि फेसबुक में अभी भी उनके गुनाह के जो निशानात हैं मौजूद हैं। हम्म, एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी।